सम्मानित साथियों को मेरा नमस्कार। mk education चैनल में आपका स्वागत है। साथियों, अगर अभी तक आपने मेरे mk education चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो आप इसे सब्सक्राइब कर लीजिए एवं बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि ऐसी ही महत्वपूर्ण वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहेगा, जो परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। साथियों, आज हम ctet, mptet एवं cm rise संबंधी जो एग्ज़ाम में प्रश्न पूछे जाते हैं उन्हीं को आज हम हल करेंगे एवं उनके प्रश्नों के उत्तरों को जानेंगे। तो वीडियो को पूरा देखें, स्किप करके ना देखें, ताकि समस्त प्रश्नों को आप अपनी नोटबुक पे ऐड भी करना है तो आप वीडियो को रोककर इन प्रश्नों के उत्तरों को लिख भी सकते हो। तो आइए शुरू करते हैं। मैथ्स पेडोगोजी क्वेश्चन आंसर। रेखा गणित शिक्षण की सबसे उपयुक्त विधि है, तो इसके लिए उत्तर दिया गया है, यहाँ पे आप देख सकते हो आगमन विधि। कौन सी विधि में छात्र अधिक सक्रिय रहते हैं एवं इसके द्वारा नवीन तथ्यों की खोज की जाती है, तो इसका उत्तर आएगा प्रयोगशाला विधि। अगला क्वेश्चन देखते हैं। दस गीति का गणित ग्रंथ के लेखक हैं, तो इसके जो लेखक हैं वो आर्यभट्ट हैं। गणित विषय की पुस्तक पाठ्यपुस्तक किस विधि पर आधारित होकर लिखी जाती है, तो ये जो पुस्तक लिखी जाती है संश्लेषण विधि पर लिखी जाती है। विद्यालयों में गणित शिक्षा का मुख्य उद्देश्य है, इसका उत्तर आएगा बच्चों की सोच का गणितीकरण करना। अगला प्रश्न देखते हैं। रेखा गणित को किसने व्यवस्थित रूप प्रदान किया, तो इसका उत्तर आ जाएगा ब्रह्मगुप्त। प्राथमिक कक्षाओं में गिनती सिखाने के लिए किसका उपयुक्त प्रयोग किया जाता है, तो अबेकस का प्रयोग किया जाता है। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। प्राथमिक स्तर पर गणित शिक्षा का महत्व होता है तो व्यवहारिक होता है। स्कूल शिक्षा में गणित का मुख्य लक्ष्य होता है, तो उत्तर है बच्चों के विचार प्रक्रिया का गणितीकरण। अगला प्रश्न देखते हैं। Curriculums for ten years school किसके द्वारा प्रकाशित किया गया, तो एनसीईआरटी के द्वारा। Curriculum for ten year school किसके द्वारा प्रकाशित किया गया, तो एनसीईआरटी के द्वारा। गणित शिक्षण का वास्तविक उद्देश्य ज्ञान प्राप्त करना नहीं वरन शक्ति प्रदान करना है, किसने कहा, तो इसका उत्तर हम देखते हैं डटन ने कहा।
बहुत सारी गणित जानने के बजाय यह जानना अधिक उपयोगी है कि गणित किसके गणितीकरण कैसे किया जाए, किसने कहा? तो इसका उत्तर आएगा डेविड व्हीलर। अगला प्रश्न देखते हैं, गणितीय ज्ञान का प्रमुख रूप से उपयोग किसके, किस विषय में होता है? तो इसका उत्तर आएगा विज्ञान विषय में। इकाई उपागम किस गणितज्ञ से संबंधित है? तो उत्तर आएगा मोरिसन। जो छात्र गणित नहीं समझते हैं वह पाठशाला में प्रवेश नहीं पा सकते हैं, किसका कथन है? तो ये उत्तर है प्लेटो। गणित शिक्षण विधि के किस विधि द्वारा कमजोर छात्रों को ज़्यादा लाभ मिलता है? तो उत्तर आएगा संश्लेषण विधि। गणित शिक्षण की कौन सी विधि तार्किक प्रतिपादनों की विधि है? तो उत्तर आ जाएगा संश्लेषण विधि। किस विधि द्वारा अर्जित ज्ञान स्थायी होता है? तो उत्तर आ जाएगा विश्लेषण विधि। किस विधि द्वारा प्राप्त गणित शिक्षण छात्रों में आत्मविश्वास एवं आत्मनिर्भरता की भावना उत्पन्न करती है? तो उत्तर आएगा आगमन विधि द्वारा। किसका कथन है कि शिक्षण, शिक्षक शिक्षण उपकरणों के माध्यम से शिक्षण को स्थायी और रोचक बना देता है? उत्तर आ जाएगा मेकन तथा रबाइश। अगला प्रश्न देखते हैं, पाई कैसी संख्या है? तो उत्तर है पाई एक अपरिमेय संख्या है। गणित की प्रकृति कैसी होती है? तो इसका उत्तर है तार्किक होती है। बताए गए नियमों को उदाहरण में प्रयोग कर पोस्ट करना किस शिक्षण विधि से संबंधित है? तो उत्तर आएगा आगमन विधि से। ज्यामिति का संबंध किस क्षेत्र से है? तो इसका उत्तर आएगा मापन। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है अगला, ह्यूरिस्टिको का शाब्दिक अर्थ है? तो इसका उत्तर आएगा खोज करना। ह्यूरिस्टिक विधि की खोज किसने की थी? तो आर्मस्ट्रांग ने की थी। जीवन की किस गतिविधि में गणित का सर्वाधिक प्रयोग होता है? तो उत्तर आ जाएगा आर्थिक गतिविधि में। गणित शिक्षण की सहायक सदस्य दृश्य सामग्री क्या होती है? तो उत्तर आ जाएगा श्यामपट्ट, मॉडल और चार्ट। अगला प्रश्न जानते हैं, गणित को रोचक, सुग्राही एवं सरल बनाने के लिए आवश्यक है? तो उत्तर आ जाएगा इसका प्रभावशाली मनोविज्ञान। प्राथमिक स्तर पर गणित का क्या महत्व है? तो उत्तर आ जाएगा मानसिक महत्व है।
उपलब्धि परीक्षण नैदानिक परीक्षण में अंतर है तो इसका जो उत्तर आएगा वो उद्देश्य का अंतर माना जाता है। मनुष्य के जीवन की गतिविधियों में गणित का सर्वाधिक प्रयोग उपयोग होता है, वह है सामाजिक और आर्थिक। इस विधि में सर्वाधिक उपयोग होता है। सर्वाधिक प्रभावशाली शिक्षण सामग्री है तो ये है प्रत्यक्ष अनुभव। गणित के अध्ययन से एक बच्चे में किस गुण का विकास होता है? तो उत्तर आ जाएगा आत्मविश्वास, तार्किक सोच और विश्लेषक सोच। गणित में किस विधि में हम प्राय सूत्र तथा नियमों की सहायता लेते हैं? तो ये आ जाएगा इसका उत्तर निगमन विधि में। शून्य की खोज किसने की थी? तो इसका उत्तर है आर्यभट्ट ने की थी। अगला महत्वपूर्ण प्रश्न देखते हैं, सूत्र की रचना के लिए सर्वोत्तम विधि है तो ये है आगमन विधि। शून्य का प्रयोग सबसे पहले किसने किया था? उत्तर आएगा ब्रह्मगुप्त ने। गणित की प्रकृति होती है तो तार्किक होती है। त्रिभुज के तीनों कोणों का योग कितने अंश होता है? 180 अंश। पंचभुज के सभी अंतः कोणों का योग कितना होता है? तो इसका आ जाएगा 540 अंश। विभाजन ई का उपयोग किसके लिए किया जाता है? तो उत्तर आ जाएगा रेखाखंड की लंबाई मापने हेतु। यह किसने कहा कि गणित सभी विज्ञानों का द्वार व कुंजी है? तो इसका उत्तर आ जाएगा रोजर बेकन, इन्हीं ने कहा था। सांख्यिकी में प्रसारण का विश्लेषण नामक विधि किसके द्वारा दी गई? तो उत्तर आ जाएगा आर ए फिशर के द्वारा। गणित की मानसिक सिद्धांत के जन्मदाता किसे माना गया है? तो इसका उत्तर आ जाएगा प्लेटो। सबसे छोटी अभाज्य संख्या कौन सी है? तो उत्तर आ जाएगा दो। गणित में हासिल होने की प्रक्रिया किसके द्वारा की गई थी? श्रीधर। पाई तीन दशमलव एक चार एक छः का प्रतिपादन किसके द्वारा किया गया था? तो उत्तर आएगा आर्यभट्ट प्रथम के द्वारा। दो अभाज्य संख्याओं का महत्तम समावर्तक होता है तो एक माइनस एक। सबसे छोटी प्राकृत संख्या होती है तो ये होती है माइनस एक। सबसे छोटी पूर्ण संख्या तो माइनस जीरो। आगे भी प्रश्नों के उत्तरों को जानते हैं। किन्हीं दो परिमेय संख्याओं के मध्य कितनी परिमेय संख्या होती है? तो उत्तर आ जाएगा अनंत। प्रथम पांच अभाज्य संख्याओं का योग होता है तो प्रथम जो पांच अभाज्य संख्या होती हैं दो, तीन, चार, सात, ग्यारह, इनका योग होता है अट्ठाईस। गणित विज्ञान है किसका है? तो गणनाओं का। अंकगणित शिक्षण का उद्देश्य होता है दैनिक जीवन के कार्यों के लिए। गणित की उन्नत व वृद्धि देश की संपन्नता से संबंधित है। यह कथ यह किसने कहा था? तो इसका उत्तर आ जाएगा नेपोलियन ने। उच्च कक्षाओं में गणित की कौन सी शिक्षण विधि होनी चाहिए? तो उत्तर आ जाएगा निगमन विधि। गणित की सबसे प्राचीन शाखा कौन सी है? तो यह है अंकगणित। अज्ञात से ज्ञात की ओर कौन सी विधि होती है? तो उत्तर आएगा निगमन विधि। अगला प्रश्न है, रेखा गणित के लिए उपयुक्त विधि है? तो उत्तर आ जाएगा विश्लेषण विधि। इसको प्रमाण से प्रत्यक्ष इसे माना गया है। अगला देखते हैं अब हम, निम्न कक्षाओं के लिए उपयोगी विधि है? तो इसका उत्तर आ जाएगा आगमन विधि। विशिष्ट से सामान्य की ओर कौन सी विधि होती है? तो ये होती है आगमन विधि। लीलावती की रचना किसने की थी? उत्तर है भास्कराचार्य द्वितीय ने। गणित सार संग्रह किसकी रचना है? तो यह है महावीराचार्य की। गणित दिवस कब मनाया जाता है? तो यह है 22 दिसंबर को श्रीनिवास रामानुजन के जन्मदिन पर मनाया जाता है। मैथमेटिक्स सोसाइटी की स्थापना किसके द्वारा की गई? तो इसका उत्तर आ जाएगा professor B N Prasad Allahabad के द्वारा की गई थी। गणित विज्ञान की रानी है, यह किसने कहा? तो इसका उत्तर आ जाएगा गाश ने कहा था। गणित की प्राचीन शाखा मानी जाती है अंकगणित। समषड्भुज में विकर्ण की संख्या कितनी होती है? तो उत्तर आ जाएगा नौ। अब हम उपचारात्मक शिक्षण विधि के अंतर्गत प्रश्नों के उत्तरों को जानेंगे। गणित को विज्ञान का नौकर माना जाता है, यह किसने कहा था? तो उत्तर आ जाएगा बेल ने कहा था। गणित एक ऐसी भाषा है जिसमें परमेश्वर ने संपूर्ण जगत को समाहित कर दिया, किसने कहा? तो उत्तर आ जाएगा गैलीलियो ने। किसके अनुसार गणित सभ्यता का दर्पण है? तो उत्तर आ जाएगा हॉगबेन के अनुसार। विद्यालय में गणित शिक्षा का मुख्य उद्देश्य राष्ट्रीय पाठ्यचर्या 2005 के अनुसार क्या होना चाहिए? तो इसका उत्तर आ जाएगा बच्चों में चिंतन प्रक्रिया का गणितीकरण करना। प्राथमिक कक्षाओं के लिए गणित शिक्षण की सबसे उपयुक्त विधि कौन सी है? तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। इसका उत्तर आ जाएगा खेल मनोरंजन विधि। कौन सी विधि में छात्र के बजाय शिक्षण का केंद्र बिंदु अध्यापक होता है? तो इसका उत्तर आ जाएगा व्याख्यान विधि में। नवीन प्रश्न को हल करने की सर्वश्रेष्ठ विधि मानी जाती है, तो इसका उत्तर आ जाएगा आगमन विधि। ज्यामिति की समस्या को हल करने की सर्वोत्तम विधि कौन सी है? तो उत्तर आएगा विश्लेषण विधि। गणित शिक्षण के लिए खेल विधि का सबसे अच्छा उपयोग किसने किया? तो उत्तर आएगा हेनरी कॉल्डवेल कुक ने किया था। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये। तो साथियों, ये थे महत्वपूर्ण प्रश्न mptet संबंधी जो परीक्षा में पूछे जाते हैं, ऐसे ही महत्वपूर्ण प्रश्न। मैथ्स पेडोगोजी क्वेश्चन के आंसरों को हमने जाना है। साथियों, अगर मेरे चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि ऐसी ही महत्वपूर्ण वीडियो आप तक पहुंचते रहेगा। एवं एवं कमेंट्स बॉक्स में अपने सुझाव भी अवश्य लिखें ताकि इससे अच्छे भी महत्वपूर्ण वीडियो हम आपके लिए बनाएंगे। धन्यवाद।